Hello everybody and welcome to my e-lesson मैं हूँ आपका गुरू और आज के इस वीडियो में हम आपको एक variable को एक function में पास करना सिखाएंगे कैसे आए मैं आपको दिखाता हूँ Visual Basic में जाते हैं और यहां पर हम आपार एक sub procedure दिखते हैं जिसका नाम है hero ठीक है और इसमें हम एक string डालते हैं उसका नाम रखते है mainstr और उसकी value है mainstr की value है मैं हूँ hero तेरा फिर message box दिखा देंगे हम main string जो कि यह दिखेगा फिर हम यहां पर call side hero कर रहे हैं जो कि अब हमारी value हम इसमें डालेंगे sub function में एक और function में तो उसमें लिखेंगे वह उसमें लिखा आ जाएगा calling side hero और फिर message box देखना जाए main string लेकिन अब main string में क्या देखेगा जो हमने function में लिखा है और function में क्या value पास करिए यहां से कि side hero by value लिखा है by value इसलिए लिखा है कि इसकी value जो है main string as string और message box में दिखाएंगे new string क्या value है मैं हूँ side hero तेरा तो यह कैसे चलेगा देखिए अभी दो procedure नहीं दिख रहे केवल hero ही दिख रहे क्योंकि यह function है इसको run करा क्या लिखा रहा है मैं हूँ hero तेरा अब अगली line लिख्या calling side hero और फिर आया देखिए उसकी value बदल गी मैं हूँ side hero तेरा okay किये और मैं हूँ hero तेरा वापस आगया यह देखिए यहां पर आपने इसको call करा यह message box आया फिर आया कि side hero को call करो तो लिखा आ रहा है calling side hero फिर main string का यह message आना चाहिए था यह वाला वापस लेकिन यह ना आके side hero call और side hero के हमने क्या value देदी थी मैं हू side hero तेरा उसके बाद वापस से यह वाली string चलेगी new string की जो की value अब यह बन गई है एक दूसरे की value जा रही है वापस रून करके देखते हैं मैं हू hero तेरा calling side hero तो मैं हू side hero तेरा और वापस उसकी value आते ही मैं हू hero तेरा तो ऐसे अब आप एक variable को function में pass कर सकते हैं मैं उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगले वीडियो में करें विलते हैं